नमस्कार दोस्तों, all Hindi idea YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आपका फंड trust wallet के अंदर है और अगर आप अपने फंड को okx exchange में transfer करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पर मैं अपने trust wallet को ओपन कर लेता हूं और यहां पर मैं इसको ऑन पासवर्ड डाल के ऑन कर लेता हूं। आपका trust wallet के अंदर कोई भी कॉइन पड़ा हुआ है, जैसे कि मेरा मैटिक कॉइन पड़ा हुआ है, और अगर आपका बीएनबी है, इथेरियम है, डोज कॉइन है, शिबा इनु है, बेबी डोज है, फ्लोकी इनु है, या फिर आर्बिट्रम है, एप्टोस है, ऐसे बहुत सारे कॉइन हैं जो कि आपके अगर trust wallet के अंदर हैं और उसको अगर आप okx exchange में transfer करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, सारा प्रोसेस इस video के अंदर मैं आपको लाइव करके दिखाने वाला हूं। अगर आप भी trust wallet में पड़ा हुआ fund okx exchange में transfer करना चाहते हैं तो फिर इस video में बने रहिएगा। चलिए दोस्तों, आज का video शुरू करते हैं। उसके बाद में यहाँ पर मैं okx exchange को ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। यहाँ पर एसेट पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर ट्रेडिंग अकाउंट पे क्लिक कर देता हूँ। तो अभी यहाँ पर मैं रिफ्रेश भी कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख लीजिएगा बेबी डोज और फ्लोकी इनु दो ही यहाँ पर कॉइन मेरे अभी यहाँ पर शो कर रहे हैं और trust wallet से मैं कॉइन यहाँ पर transfer करूँगा और मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर मैं इसको okx को बंद कर लेता हूँ। उसके बाद में आपको अपने trust wallet को ओपन कर लेना है और यहाँ पर जो भी आपका पासवर्ड सेट कर रखा वो डाल दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर मेरा trust wallet का अकाउंट ओपन हो चुका है। अब यहाँ से मेरे पास पॉलीगन मैटिक कॉइन यहाँ पर पड़ा हुआ है, तो इसको मैं okx exchange पर transfer करूँगा। अगर आपके पास पॉलीगन मैटिक है उसको भी आप transfer कर सकते हैं, और अगर आपको पॉलीगन मैटिक नहीं है, जैसे कि आपके पास एप्टोस है, बीएनबी कॉइन है, ट्रस्ट ये आप इथेरियम है आपके पास में, डॉज कॉइन है, शिबा इनु है, ऐसे बहुत सारे कॉइन हैं, किसी को भी आप यहाँ पर transfer कर सकते हैं। मैं एग्जाम्पल के लिए आपको यहाँ पर पॉलीगन मैटिक transfer करके दिखाऊंगा। ठीक है, आप video को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि इसके अंदर जो आपको नेटवर्क सेलेक्ट करना होता है वो सेम नेटवर्क सेलेक्ट करना होता है। ऐसा नहीं कि आप दूसरा नेटवर्क सेलेक्ट कर दो, अगर ऐसा कर देते तो आपका फंड है वो लॉस्ट हो जाएगा। तो आपको video को बीच में स्किप कर करके नहीं देखना है। अगर आपने video को ओपन किया है तो इसको लास्ट तक देखिएगा, समझिएगा, मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा। उसके बाद फिर आप अपने अकाउंट पर अप्लाई कीजिए उसे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, जिस कॉइन को आपको transfer करना है उस कॉइन को आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पर मैटिक को करना है, मैटिक के ऊपर क्लिक करूंगा। यहाँ पर आपको सेंड का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर ये पूछ रहा है एड्रेस, हमें एड्रेस कहाँ से मिलेगा, तो हम इसको बंद करेंगे और okx में जाएंगे। यहाँ पर फिर एसेट पे आपको क्लिक करना है।
उसके बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको डिपॉजिट का, तो आपको डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर लिखा हुआ है ऑन चेन डिपॉजिट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जिस कॉइन को आप OKX exchange में रिसीव करना चाहते हैं वो कॉइन आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। जैसे कि मेरे को मैटिक करना है, यहाँ पर ये मैटिक आ गया, इसके ऊपर मैं क्लिक कर लूँगा। तो जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर मुझे चेन पूछेगा, तो ये ही इसके अंदर इम्पोर्टेंट है। जब भी आप जो यहाँ पर एक मैटिक ई आर सी ट्वेंटी है, ये इथेरियम का चेन है, और यहाँ पर एक और है मैटिक पॉलीगन, ये मैटिक पॉलीगन खुद का ही ब्लॉक चेन है इसका। और ये जो मैटिक पॉलीगन यहाँ पर मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि Trust wallet के अंदर ही मेरा पॉलीगन मैटिक चेन के ऊपर ही मैंने transfer किया था, यानी पॉलीगन मैटिक नेटवर्क सेम होना चाहिए। यहाँ पर पॉलीगन मैटिक है तो मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर ये एड्रेस दिया गया डिपॉजिट एड्रेस, तो इसको यहाँ से आप कॉपी कर लीजिए, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर फंडिंग की जगह क्लिक करना और यहाँ पर ट्रेडिंग पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ से हमने एड्रेस कॉपी कर लिया, बस इसको आपको बंद कर देना है। अब आपको क्या करना है, trust wallet में जाना है और यहाँ पर आपसे एड्रेस पूछ रहा था, ये वाला एड्रेस, तो जो हमने कॉपी किया है वो यहाँ पर आप डाल दीजिएगा, ठीक है। अब अमाउंट पूछ रहा है कि आप मैक्सिमम पे क्लिक करोगे तो टोटल सारा मैटिक सभी transfer हो जाएंगे, तो मेरे को सभी नहीं करना है, मेरे को सिर्फ पाँच मैटिक ही करने हैं, तो मैं यहाँ पर पाँच मैटिक डाल देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर कंटिन्यू का बटन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर जो आपका एसेट है वो कौन सा है, पॉलीगन मैटिक है, और यहाँ पर आपको डिटेल मिल जाएगी। नेटवर्क जो है वो मैटिक है, यानी पॉलीगन मैटिक का ही चेन है, कितना फीस लग रहा है वो भी दिखा दिया जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पर कंफर्म पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर मैं मेरा पासवर्ड डाल देता हूँ। तो जैसे मैं पासवर्ड डालूंगा तो पाँच पॉलीगन मैटिक यहाँ से मेरा कम हो जाएगा और अभी यहाँ पर ग्यारह दिखा रहा है, जैसे ही ये transfer होगा और यहाँ से कम हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जैसे कि मैं इसको बैक करके दिखा देता हूँ और यहाँ पर देखो छः डॉलर हो चुका है मेरा, यानी जो मेरा पॉलीगन मैटिक है उधर एक OKX exchange में transfer हो गया। अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ प्रूफ भी। अब आपको मैं ये बता देता हूँ कि यहाँ पर मैंने पॉलीगन मैटिक को transfer किया, अगर आपको किसी दूसरे कॉइन को transfer करना है जैसे एप्टोस है तो इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर जो भी आपका कॉइन है वो एप्टोस जब आप OKX से यहाँ पर transfer करते हैं तो आपने कौन सा चेन सेलेक्ट किया था, जैसे कि यहाँ पर आपने एप्टोस चेन पर ही सेलेक्ट किया तो यहाँ पर भी एप्टोस चेन भी होना चाहिए। जैसे कि रिसीव पे क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पर दिखाएगा ये जो चेन है एप्टोस चेन।
जब आप एप्टोस को उधर सेंड कर रहे हैं okx पे, तो तब आपको क्या करना है, एप्टोस हुआ और, और बहुत सारे कॉइन हो सकते हैं। एप्टोस है, बीएनबी है, तो बीएनबी की खुद की ब्लॉकचेन है। इसी टाइप से इथेरियम की खुद की ब्लॉकचेन है, आर्बिट्रम की खुद की ब्लॉकचेन है। तो खुद की ब्लॉकचेन है तो उधर भी वही सेम नेटवर्क होना चाहिए। जैसे मैं एप्टोस का एग्जाम्पल है उसको दिखा देता हूँ अभी आपको मैं। चलिए हम इसको बैक करते हैं और यहाँ पर डिपॉजिट पे क्लिक करना है, ऑन चेन डिपॉजिट पे क्लिक करना है और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ एपीटी, और इसके ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक ही चेन है एप्टोस, यानी एप्टोस का ही खुद का ब्लॉकचेन है, इसको आपको सेलेक्ट करना है। और एप्टोस के ऊपर अगर आपका कोई Trust wallet में पड़ा हुआ है तो डायरेक्ट आप यहाँ पर transfer कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। इसी टाइप से बीएनबी का भी अलग अपना चेन आता है। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूँ। यहाँ पर वन डिपॉजिट प्रोसेसिंग चल रहा है, हम इसको रिफ्रेश कर लेते हैं और यहाँ पर मैं एसेट पे क्लिक करके ट्रेडिंग अकाउंट पे क्लिक कर लेता हूँ। तो अभी तक यहाँ पर मेरा जो है वो आया नहीं है पॉलीगन मैटिक। तो अभी यहाँ पर थोड़ा मैं इंतज़ार कर लेते हैं क्योंकि चार से पाँच मिनट का टाइम लग जाता है, तो आपको घबराना नहीं है। Trust wallet से आपने transfer कर दिया है, सेम नेटवर्क सेलेक्ट करना है, नेटवर्क का आपको ध्यान रखना है, आपका ये सक्सेसफुली आ जाएगा, आपको थोड़ा वेट करना है। तो फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा पॉलीगन मैटिक है, ये पाँच मैटिक यहाँ पर आ चुका है अकाउंट के अंदर। फाइनली इसको आने में चार मिनट का टाइम लगा, हो सकता है आपको छः मिनट सात मिनट का टाइम लग जाए, तो आपको घबराना नहीं है। जैसे ही वहाँ से आप transfer करोगे तो आपको यहाँ पर पाँच मिनट तक लगभग इंतज़ार करना है, उसके बाद आ जाएगा। अलग-अलग कॉइन का अलग-अलग टाइमिंग होता है, इथेरियम को थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, तो अलग-अलग होता है, कोई भी आपको टेंशन नहीं लेना है। इस प्रकार से आप Trust wallet se okx exchange में किसी भी क्रिप्टो को आप transfer कर सकते हैं।